Hello students, last class में हमने रियल गैसेस वाला पार्ट स्टार्ट कर दिया था इस चैप्टर में। आज हम रियल गैसेस के लिए जो इक्वेशन यूज़ होती है वो हम आज के LECTURE में पढ़ने वाले हैं। देखिए, ये जो P V equal to N R T हमने पढ़ा था आइडियल गैस इक्वेशन के लिए पढ़ा था, लेकिन इनमें वॉल्यूम और प्रेशर टर्म में जब करेक्शन कर दिए जाते हैं तो वो बन जाती है हमारी वॉन्डरवाल इक्वेशन। ठीक है, वॉन्डरवाल इक्वेशन यूज़ होती है आपकी रियल गैसेस के लिए। ठीक है, वहाँ पर हम P V equal to N R T नहीं लगा सकते क्योंकि वो आइडियल गैसेस के लिए होती है, जिसमें हम दो अजम्पशंस मेनली मानते हैं कि वॉल्यूम जो है काफ़ी नेग्लिजिबल होता है मॉलिक्यूल्स का कंटेनर के वॉल्यूम के कंपेयर में, और अट्रैक्शन फोर्सेस नहीं होते हैं आइडियल में, लेकिन रियल में ये सब कुछ होता है। ठीक है, वॉल्यूम भी आपका कंसिडरेबल होता है और अट्रैक्शन फोर्सेस भी होते हैं, तो हमें यहाँ पर कुछ करेक्शंस करने पड़ेंगे इसी कारण। ठीक, तो सबसे पहले हम वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर को ले रहे हैं, इसको जनरली हम बी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, और जो आपके अट्रैक्शन फोर्सेस के लिए लगाएँगे, प्रेशर के लिए जो लगाएँगे, उसको हम ए से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पर आपको दो डायग्राम्स दिख रहे हैं, ये एक्चुअली किसके लिए है मैं बता दूँ। देखो, जो आइडियल गैस होती थी हमारी, वो वॉल्यूम ऑफ कंटेनर पूरा एक्वायर कर लेती थी क्योंकि उनके बीच में कोई अट्रैक्शन फोर्स नहीं होता था, एक जिगजैग मोशन ऑलवेज रहता था उनमें। ठीक है, तो हम जो वॉल्यूम का कंटेनर, कंटेनर का जो वॉल्यूम है वही हम आइडियल गैस का भी वॉल्यूम ले लिया करते थे। या फिर हम इसको वी आई जो हमने शो किया आइडियल गैसेस के वॉल्यूम के लिए, उसको हम ये भी कह सकते हैं कंप्रेसिबल वॉल्यूम, क्योंकि ये इनफाइनाइटली आपके कंप्रेसिबल होती है आइडियल गैसेस, लेकिन लिक्विफाई कभी भी नहीं होती। दूसरा, इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि volume available to move freely. ठीक है, ये ज़्यादा आपको समझ में आएगा कि volume available to move freely. ठीक है, इसको इस तरीके से समझें तो ज़्यादा बेहतर है, तो पूरा का पूरा वॉल्यूम हमें मिल जाता है। ठीक, अब वी पी आई तो आपके आइडियल गैस प्रेशर है ही सही। रियल गैसेस की जब बात करते हैं तो उनका जो मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम होता है वो नेग्लिजिबल नहीं होता है कंटेनर के वॉल्यूम के कंपेयर में। यानी जो पहले हम रूम में एक चींटी मान रहे थे वो अब चींटी नहीं होकर के लाइक आपके कोई बड़ा चूहा या ऐसा कुछ है जिसका वॉल्यूम कंसिडरेबल है, नेग्लिजिबल नहीं है। ठीक, तो अब जो फ्रीली अवेलेबल वॉल्यूम है वो हमारे पास बस यही है, है ना, जो वॉल्यूम हमारे पास फ्री है वो यही है। ओके, तो हमें ओवरऑल वॉल्यूम में से ये वॉल्यूम निकालना पड़ेगा, है ना, एक्सक्लूड करना पड़ेगा इस वॉल्यूम को, तो वही हमारा करेक्शन फैक्टर आता है कि जो वी होता है हमारा, ठीक है, वो आपके एक्सक्लूडेड वॉल्यूम निकालना पड़ेगा उसमें, ठीक है। जो रियल हमारा वॉल्यूम आएगा, ठीक है, रियल वॉल्यूम जो आएगा वो ओवरऑल वॉल्यूम में से, कंटेनर के वॉल्यूम में से एक्सक्लूडेड वॉल्यूम जो हमारा करने लायक है, वॉल्यूम जो एक्सक्लूड करने लायक है उसको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तभी हमारे रियल जो यूज़ करनी है हमें वैल्यू we की, वो हम कर पाएंगे। ये बात समझ में आई। फ्रीली अवेलेबल वॉल्यूम बस ये वाला पार्ट है, तो ओवरऑल में से ये अगर ये माइनस कर दें हम, ठीक है, तो वो हमने कर दिया है। अब इसके लिए कुछ ना कुछ वैल्यूज़ चाहिए होती है, वो आती है बी से, ठीक है। ये देखिए इधर, if the container has N moles, तो इनकम्प्रेसिबल वॉल्यूम आपका क्या हो जाएगा, एन बी, और अगर वन मोल है तो सिर्फ बी हो जाएगा। तो जो ओवरऑल हमारा वॉल्यूम आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, वी माइनस एन बी, ठीक है, वी माइनस एन बी, जो हमें वी की, वी आई की जगह पे रखना है, ओके। ये एक तरह से रियल हमारा जो वॉल्यूम है रियल गैसेस के लिए वो हमारे लिए यूज़ होगा, ओके। तो ये हमें वी आई की जगह रख देना है। नेक्स्ट प्रेशर करेक्शन फैक्टर देखते हैं। प्रेशर करेक्शन फैक्टर में होता क्या है एक्चुअली, वहाँ तो हमने देखा था कि कोई आपस में इंटरेक्शन फोर्स रहते नहीं है, लेकिन रियल गैसेस में रहते हैं, आपस में भी रहते हैं इंटरेक्शन फोर्सेस, जो आपस में चारों तरफ इसके मॉलिक्यूल्स होते हैं सराउंडिंग में, उनके आपस में भी इंटरेक्टिव फोर्सेस होते हैं, और जो वॉल पे प्रेशर लग रहा होता है इन मॉलिक्यूल्स की वजह से वो भी वहाँ पर होता है, ठीक है। तो एक तरह से आपका जो रियल प्रेशर है और जो इनवर्ट प्रेशर है दोनों हमें कंसिडर करने पड़ेंगे, ठीक है। तो दोनों कंसिडर करने के लिए हमें कुछ टर्म और ऐड करनी पड़ेगी पिछले प्रेशर में। देखिए वॉल्यूम से तो हमें माइनस करनी पड़ी और यहाँ पे कुछ और ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि एक तो रियल गैस का अपना एक प्रेशर है, दूसरा जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस है उसकी वजह से भी जो प्रेशर है तो वो और हमें ऐड करना पड़ता है इसके अंदर। दूसरे वे में अगर समझे तो देखिए ये जो अट्रैक्शन फोर्सेस होते हैं उसकी वजह से ये प्रेशर थोड़ा कम हो जाता है। देखिए ये जब इसके ऊपर प्रेशर लगाने जा रहा होगा तो इसको कोई पीछे से भी खींच रहा होगा, ठीक है। तो ओवरऑल प्रेशर हमारा कम आ रहा है, तो उसको उस प्रेशर से, अ, कंपैरिजन में लाने के लिए हमें कुछ और टर्म ऐड करनी पड़ेगी, और वो हम टर्म जो ऐड करते हैं वही हमारा करेक्शन फैक्टर होता है प्रेशर में, जो कि आता है हमारा N square upon V square के प्रोपोर्शनल, ठीक है, N square upon V square के प्रोपोर्शनल आता है। इसमें ज़्यादा ध्यान देने की वैसे बात नहीं है, क्योंकि ये वही है आपके जो मॉलिक्यूल्स एक तो वॉल के साथ जो कोलाइड कर रहे थे वो वाला प्रेशर है, और जो एक इनवर्ड पुल वो एक्सपीरियंस कर रहे थे वो वाला प्रेशर है। तो दोनों को जब हम मर्ज करेंगे तो वो आता है N square upon V square के प्रोपोर्शनल। ये सारा एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किया जाता है। इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को अगर हम हटा देते हैं तो वहाँ पर एक कांस्टेंट लगेगा जिसको हम ए बोलते हैं। इसमें ए क्या रिप्रेजेंट करता है, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन।
ठीक है, अट्रैक्टिव फोर्सेस के को रिप्रेजेंट करती है इसकी ए की वैल्यू, ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होता है वैसे तो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे जो पी आई की जगह अब हमें रखना है वो रखना है P real plus N square upon V square, एक करेक्शन फैक्टर और ऐड हो गया है पिछले पी में, ठीक। तो P V equal to N R T में जब हम पी आई और वी आई की नई वैल्यूज़ रखेंगे करेक्शन फैक्टर्स के साथ, तो वो बन जाती है हमारी वॉन्डर वॉल्स इक्वेशन। और ये करेक्शन फैक्टर्स क्या थे, A N square upon V square और एन बी, ठीक है। ये हमारे क्या हो गए इसमें करेक्शन फैक्टर्स, ठीक है। और ए और बी क्या होते हैं आपके, वॉन्डर वॉल्स कांस्टेंट होते हैं। ए और बी क्या होता है, वॉन्डर वॉल्स कांस्टेंट होते हैं, जिसमें से ए क्या बताता है हमें, I am F of attraction, मतलब इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन, और बी क्या बताता है, एक्सक्लूडेड वॉल्यूम आपका, ठीक है। तो ये दोनों का सिग्निफिकेंस क्लियर, ए और बी है आपके कॉन्स्टेंट्स, ये टर्म्स हैं आपकी करेक्शन टर्म्स, क्लियर। चलिए, तो वॉन्डरवाल गैस इक्वेशन आपको क्लियर हुई होगी आई थिंक। इनकी यूनिट क्या होती है ए और बी की, वो हम देख लेते हैं। देखिए ए जो आया था हमारा इस तरीके से आया था, तो P into V square upon N square इसकी वैल्यू हो जाएगी ए की, ये we square इधर जाएगा, इसका एन स्क्वायर नीचे आ जाएगा, तो P V square upon N square, तो उसी से इसकी यूनिट बन जाएगी। We square से लीटर स्क्वायर, प्रेशर के लिए ए टी एम, ठीक है, और मोल्स आपके होते ही हैं, तो ये इसकी यूनिट हो जाएगी। सिमिलरली बी कैसे आया था, V equal to N B से आया था, ठीक है, तो बी क्या हो जाएगा, we by N, तो उसी के कारण लीटर पर मोल इसकी यूनिट आई है। ओके, ये कहाँ से आया है, V equal to N B से, ये कहाँ से आया है हमारा P is equal to N square upon V square से। तो आप जैसे इनको उधर भेजोगे, ए को अकेला रखोगे, तो ओवरऑल इसकी यूनिट आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो इजी है यूनिट्स, इन पे भी स्ट्रेट क्वेश्चंस आ जाते हैं कभी-कभी, तो ध्यान रहना जरूरी है। स्ट्रेट क्वेश्चंस आते हैं इस चैप्टर में, ज़्यादा लोड नहीं लेना, ठीक है। नेक्स्ट कंक्लूजन्स कुछ निकालते हैं और बी से। For a given gas the value of A is always more than the value of B. A की वैल्यू हमेशा और हमेशा बी से ज़्यादा आएगी और ये एक्सपेरिमेंटल डिटरमाइंड होती है, ठीक है। The gas having higher value of A can be liquefied easily. अगर आपको कभी टेबल में ए की बहुत सारी वैल्यूज़ दे दी जाए और पूछा जाए कौन सी गैस इसमें से इजीली, मोस्ट इजीली लिक्विफाइड होगी, तो जिसकी वैल्यू ए की वैल्यू सबसे ज़्यादा हो वो सबसे इजीली लिक्विफाई होगी, क्योंकि उस केस में जो आपका इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होंगे वो सबसे ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो इजीली लिक्विफाइड वो हो जाएगी, क्लियर। इन पे क्वेश्चंस आते हैं, टेबल बना के दे दी जाती है और फिर उनसे आपसे पूछा जाता है वो सारा, ठीक। तो ये था हमारा आइडियल, अ, वॉन्डरवाल गैस इक्वेशन, जो कि आइडियल गैस में ही कुछ करेक्शन करके लाई गई है। प्रेशर में कुछ टर्म ऐड करिए, वॉल्यूम से कुछ टर्म माइनस करिए।
ओके, चलिए, तो अभी तक जो जो हमने देख लिया है वो आइडियल गैस बिहेवियर में हमने कुछ गैस लॉज देख लिए हैं, केटीजी में कुछ अजम्पशंस देखे हैं, स्पीड देखी है अलग अलग वीआरएमएस वगैरह। रियल गैस बिहेवियर में भी हमें काफ़ी कुछ चीज़ें देख ली है, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर देख लिया, Z P V by R T जो होता है हमारा, ठीक है। डेविएशंस देखे Z less than one, Z greater than one वगैरह पे, और कुछ करेक्शन टर्म्स देख के वंडरवॉल गैस इक्वेशन भी हमने देख ली है अभी तक। अभी जो वंडरवॉल गैस इक्वेशन हमने देखी है उसका एप्लीकेशन देखते हैं। तो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है आज के LECTURE में वो है application using van der Waals equation. तो ये हमारे पास वंडरवॉल इक्वेशन है। अब इसका अलग-अलग प्रेशर्स पे हम एप्लीकेशन देखते हैं, क्या-क्या एक्सप्रेशन हमें मिलते हैं, ठीक है। तो एट वेरी लो प्रेशर, सबसे पहले वही ले रहे हैं, सबसे कम प्रेशर पे क्या होगा। देखिए जब प्रेशर बहुत लो होगा तो वॉल्यूम बहुत हाई हो जाएगा, क्योंकि पी और वी में इन्वर्स रिलेशन होता है हमारा। तो प्रेशर जब बहुत लो है तो वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा, और वॉल्यूम जब बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा तो ये टर्म तो ऑलमोस्ट जीरो चली जाएगी, है ना। वॉल्यूम जब बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा तो ये टर्म ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल हो जाएगी हमारी पी के कंपेयर में, ठीक है। तो ये बहुत छोटा हो जाएगा। और इधर भी जब वी बहुत ज़्यादा है, वी बहुत ज़्यादा है हमारा, तो एन बी आपका नेग्लिजिबल हो जाएगा। तो ये दोनों टर्म्स इस केस में क्या हो जाएगी, नेग्लिजिबल। तो हम दोनों ये हटा सकते हैं, यहाँ पर नेग्लिजिबल है इस कारण। तो यही इक्वेशन अब क्या आ जाएगी, यहाँ से ये हट जाएगा, यहाँ से ये हट जाएगा, तो वही पुरानी इक्वेशन आ जाएगी हमारे पास P V equal to N R T, क्योंकि दोनों करेक्शन टर्म नेग्लिजिबल हो जाएगी इस केस में। तो वही अगेन जो हमने पहले फर्स्ट में देखा था जेड के बिहेवियर में, वो इससे प्रूव भी हो रहा है हमारा, ठीक है, कि जैसे बहुत कम प्रेशर होगा तो Z is equal to one आएगा हमारा, ठीक है, इस केस में, क्योंकि पी वी और एन आर टी इक्वल है तो दोनों का रेशियो ही तो जेड होता था हमारा, है ना, P V by N R T का। चलिए नेक्स्ट हम इसमें देखते हैं at low to moderate pressure, at low to moderate pressure, ऐसे में क्या होगा, देखिए वॉल्यूम इज सफिशिएंटली लो, थोड़ा सा प्रेशर बढ़ा है लेकिन वॉल्यूम थोड़ा तो कम आएगा, पहले भले ही बहुत ज़्यादा अंतर था लेकिन अभी भी थोड़ा तो रहेगा ही, ओके। अब होता क्या है इसमें, अब इस बार जो है आपका वॉल्यूम उतना हाई नहीं है तो ये टर्म आप नेग्लिजिबल नहीं मान सकते, ओके, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाया है या आपके प्रेशर बहुत ज़्यादा कम नहीं किया है, मॉडरेट है, तो ये भी मॉडरेट रहेगा, तो उस केस में ये नेग्लिजिबल नहीं होगी। अभी भी वॉल्यूम जो है इतना सफिशिएंटली तो एन बी के कंपेयर में हाई है कि हम एन बी को नेग्लेक्ट कर सकें, ठीक है। अभी भी उतना तो है एन बी के कंपेयर में वो ज़्यादा कि उस ये टर्म नेग्लेक्ट की जा सकती है, ठीक है। तो ये इक्वेशन बनी है हमारी। अब जो यहाँ से बस एन बी वाला पार्ट हमने नेग्लेक्ट कर दिया, बाकी इक्वेशन तो वही है, ठीक। इसको अंदर मल्टीप्लाई कराते हैं तो हमें ये मिलेगा, देखिए वी अंदर मल्टीप्लाई हुआ, ये जैसे यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो एक वी कम, ठीक है। अब ये कुछ ऐसा आ रहा है, हमें जेड की टर्म में लानी होती है ये सारी चीज़ें, किसमें लानी होती है, जेड की टर्म में। और जेड क्या होता है, P V by R T. Z क्या होता है, P V by N R T बोलो या फिर वन मोल के लिए है तो आर टी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम P V by N R T कैसे ला सकते हैं, देखिए अगर इस पूरी इक्वेशन को हम एन आर टी से डिवाइड कर दें, ठीक है, अगर हम इस पूरी इक्वेशन को एन आर टी से डिवाइड करते हैं तो यहाँ बन जाएगा P V by N R T, ठीक है। चलिए करते हैं, इस पूरी इक्वेशन को एन आर टी से जब डिवाइड किया तो ये बन गया आपका जेड, यहाँ पे एन आर टी से एन आर टी डिवाइड हुआ तो वन हो गया, और इसमें आपके एन आर टी से डिवाइड हुआ तो ये हो गया A N by V R T, ठीक। चलिए तो ओवरऑल एक्सप्रेशन जेड का क्या मिला हमें, one minus A N by V R T. ये कुछ ऐसा लग रहा है अनुष्का और विराट, ठीक है, और विराट उठा सकता है अनुष्का को, अनुष्का नहीं उठा सकती विराट को, ओके। तो इस तरीके से आप ध्यान रख सकते हैं, थोड़ा याद रखने के लिए बता रहा हूँ, ज़्यादा मज़े नहीं लेना है, A N by V R T. अब देखिए ओवरऑल देखिए ये आपके तो कॉन्स्टेंट्स हैं, ए कांस्टेंट है, ठीक है, मोल्स की भी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी ही होगी, वॉल्यूम आपका माइनस में जाता नहीं है, आर आपका कांस्टेंट है, टेम्परेचर की भी कुछ वैल्यू होगी अगर, ठीक है। तो ऐसे केस में ये ओवरऑल वैल्यू पॉजिटिव जब होगी तो जेड क्या आएगा, हमेशा ही लेस देन वन आएगा, जो कि मॉडरेट कंडीशन में हमने पढ़ा था कि जेड लेस देन वन होता है, अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेट कर जाते हैं, अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेट मतलब ए की वैल्यू बढ़ती है, ठीक है। तो जो हमने पिछले वो डेविएशन और ग्राफ देखे थे वो यहाँ से प्रूव हो रहे हैं वंडरवाल गैस इक्वेशन से, मैथमेटिकली प्रूव हो रहे हैं, ये प्रूफ्स हम देख रहे हैं आज, ठीक है। नेक्स्ट हाई प्रेशर वाला बच जाता है, इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। जब प्रेशर बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, प्रेशर जब बहुत ज़्यादा हो आपके, तो उस केस में क्या होगा, ठीक है। तो प्रेशर जब बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो ये टर्म उसके कंपेयर में नेग्लिजिबल हो जाएगी, बहुत सीधी सी बात है, है ना। प्रेशर बहुत जब बहुत ज़्यादा है, बहुत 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 ज़्यादा है, तो उसके सामने जो भी टर्म है वो क्या हो गई, नेग्लिजिबल हो गई, ठीक है। और प्रेशर बहुत ज़्यादा है तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा आपका, कम हो जाएगा, ठीक है। वॉल्यूम कम हो जाएगा तो इस बार आप एन बी वाली टर्म को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, जो पिछली दो बार से नेग्लेक्ट होता हुआ आया है, ठीक है। इस बार इसको नेग्लेक्ट हम नहीं कर सकते। और एक पैटर्न देखें अगर, तो एक बार तो फर्स्ट ही फर्स्ट में दोनों आपके जो करेक्शन टर्म थी नेग्लेक्ट हो गई, फिर ये वाली टर्म नेग्लेक्ट हुई और अब ये वाली टर्म नेग्लेक्ट हो रही है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं अगर आपको डेरिवेशन या कभी ये वैल्यूज़ अगर आप भूल जाओ तो वापस डिराइव करनी पड़ जाएगा, क्योंकि मैच द कॉलम में ये पूछी जाती है कि एट हाई प्रेशर क्या एक एक्सप्रेशन आएगा, मॉडरेट प्रेशर पे क्या एक्सप्रेशन आएगा, तो उसमें कभी-कभी आप अगर जब भूल जाते हैं तो याद रखिएगा, ठीक है। वैसे नहीं भूलोगे क्योंकि वहाँ तो अनुष्का विराट आ गए थे, है ना। वैसे चलिए, तो यहाँ पर ये वाली टर्म नेग्लेक्ट हो गई क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई लिया था हमने, ओके। तो इसको जैसे ही आप अंदर मल्टीप्लाई कराओगे पी को तो ये इक्वेशन बन जाएगी P V minus N B P is equal to N R T, okay. फिर इसको आप जब उधर ले जाएंगे तो P V equal to N R T plus N B P, और हमें जेड की टर्म में लाना है तो पूरी इक्वेशन को एन आर टी से डिवाइड कर देंगे, तो ये बन गया आपका जेड और one plus B P by R T. तो इस केस में जेड की वैल्यू हमेशा ही क्या आएगी, ग्रेटर देन वन आएगी, क्योंकि ये सारी टर्म्स पॉजिटिव रहेगी आपके उस वजह से, ठीक है। तो वही जो हाई प्रेशर पे हमारा जेड ग्रेटर देन वन आता था, मतलब रिपल्सिव फोर्सेस डोमिनेट हो जाते थे, रिपल्सिव फोर्सेस डोमिनेट हो जाते थे इस केस में, उस वजह से, ठीक है। तो ओवरऑल देखें ये तीनों जो हमारे मैच द फॉलोइंग में पूछे जाते हैं उनका भी समरी कर दूंगा मैं लास्ट में। वो जो हमने ग्राफ में देखा था ये सारी चीज़ें वो अब यहाँ से प्रूव भी हो गई, वो जो नीचे जा रही थी नेगेटिव हो रहा था, ये हाई जा रही थी, है ना, वो सारी चीज़ें यहाँ से प्रूव भी हो जाती है कि y equal to M X plus C की फॉर्म बन रही है ये आपके, ठीक है, जिसमें ये कांस्टेंट है, ये एम एक्स की फॉर्म आ रही है, तो ऐसे केस में स्ट्रेट लाइन आती है ग्राफ, ठीक है, वो ऐसा ऐसा वाला नहीं आता कर्व, डीप वाला, ठीक है। तो ये सब प्रूव भी हो गया एक तरह से, वो जो ग्राफ देखा था आपने मैथमेटिकली प्रूव हो गया जो लास्ट LECTURE में हमने डेविएशन कर्व्स देखे थे। अब आपको समरी कर देता हूँ मैं, क्योंकि ये मैच द कॉलम में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो जब प्रेशर बहुत कम होता है तो जेड की वैल्यू वन आ जाती है, मॉडरेट पे one minus N by V R T, Anushka Virat, ठीक है, हाई पे one plus B P by R T, ठीक है। चलिए इसको बिपाशा बासु वगैरह से याद रख सकते हो आप, ओके। वैसे तो आप खुद भी बना सकते हैं, जैसे भी आपका दिमाग चले तो सही रहेगा वैसे, क्लियर। तो कुल मिला के जो हमारे पास बात है कि टू लो है तो Z is equal to one, moderate है तो जेड लेस देन वन, और हाई है तो Z is greater than one, ठीक है। यहाँ पर आइडियल बिहेवियर होगा, यहाँ पर आपके अट्रैक्शन फोर्सेस डोमिनेट करेंगे, यहाँ पर रिपल्सिव फोर्सेस डोमिनेट करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये था आज का हमारा LECTURE जिसमें हमने पढ़ा वैन डर वाल्स गैस इक्वेशन, जो कि दो टर्म करेक्शन टर्म्स आती है उसके अंदर पी और वी में, ठीक है। और उसके बाद देखिए उसकी एप्लीकेशन जिससे हमारे वो डेविएशन कर्व सारे प्रूव हो गए। क्लियर, थैंक यू।